बग्गा साथ है बग्गा साथ दू चीजे है अब एक तरफ है ना लड़ने जगरने वाली बात है कि अमेरिका नेटो आ जाए बंबं गिराएं वो भी रश्या से लड़े है उसकी संभावना है चुकि कम होती भी दिख रही है क्या ये समझे कि अब जो आगे जो भी लड़ा है कि ये सैंक्शन्स और बातचीती जैसे 2014 के बाद हुआ था और एकाद एग्रीमेंट और साइन कर लेंगे बट डिफेक्टो तो पुटिंग का कंट्रोल आ जाएगा अब ये है कि पुटिंग कहां रुकेंगे क्या वो एक घेरा बना लेंगे युक्रेन में के अपना रश प्लांट में और ये पुटिं ने फॉल्स न्यूस फैला दी थी कि वो नुक्लियर वेपन बनाने चा रहे हैं तो चर्णोबिल पर इननों ने कब्सा कर लिया तो हो सकता है कॉरिडॉर बना दें युक्रेन के थ्रू जो रेशिया के हाथ में आ जाए बेलारूस तो इनके हा और एक कटपुतली सरकार यहां पर बनाएंगे युक्रेन में यह मेरा सोचना है तो कुछ जादा नहीं होगा सैंक्शन्स इतने हैं सीमित ही है इससे रशिया पर कोई इंपैक्ट नहीं है और यह दूरदर्शी है मारियो ड्रागी जिन्होंने कहा कि एनरजी पर मत लगाई है हमारा ही नुकसान है कल 20-20% एक टाइम पर 60% यूरोपियन गैस उपर था तो उनकी अपनी एकॉनमी खतम करने की बात है रशिया से गैस नहीं लेनी तो हाँ वो पूटिन को स्ट्रॉंग बनाता है बट अभी कोई विकल्प नहीं है सेम तेल जो 105 गया रात को 99 पे गया स्टेबिलिटी आती है तो तेल थोड़ा और नीचे आ जाएगा बट रशिया का हमारे पास विकल्प नहीं है 10 मिलियन बैरल दिन के जो वो बना रहे हैं दुनिया के पास है नहीं वो बैरल एक्स्ट्रा बना सकते हैं बट वो तभी बनाएंगे जब बात करेंगे उनसे और वो ट्रंप कर पाते थे बाइडन ने तो फोन भी नहीं लिया उनके युवराज का भी तक तो यह इसमें कमोडिटीज अभी भी हमें लग रहे है कि एलिवेटिड रहेंगे और लास फरवरी से हमारा यही थीसिस था कमोडिटी सूपर साइकल है यह रहेगा एलिवेटिड सप्लाइब के चलते और यह पिछले साल हमें नहीं पता था युक्रेन हो जाएगा इससे और सप्लाइब पर अगहात आता है क्योंकि कुछ देश तो नहीं लेंगे इस चीए बिल्कुल सर परफेक्ट है तो यह आपके लिए पूरा पूरा आउटलुक है और आप और हम भल जाग रहे हैं सब कुछ पढ़ रहे हैं तो ग्लोबल मांकर में जो भी हो रहा है पूछ लेंगे ज्यादा दिमाग क्यों लगाता है ज्यादा तो सर समस्तों गए होंगे आप आपको मिकेंट पर आराम नहीं करना है यह दियाद भी रखिएगा बिल्कुल फिर जल्दी बला